Okay, good evening everyone, कैसे हो आप सभी? मेरा नाम है मोनू मधुकर और I am a PhD scholar from LNIP Gwalior. आपके सामने हम आए हैं Asian Games लेके। Asian Games बहुत ही इंपॉर्टेंट आप सभी के लिए। ओलंपिक्स के बाद जो सबसे बड़ा इवेंट होता है Asian Games, उसके बारे में बात करेंगे। हिस्ट्री क्या है इसकी, क्वेश्चंस किस तरीके से बनते हैं, इसके मोटो के बारे में बात करेंगे, इसके लोगों के बारे में बात करेंगे, इसके और बाकी जितने एमसीक्यूज बन सकते हैं और आने वाले फ्यूचर में 2022 के जो आपके होने वाले हैं उसके बारे में बात करेंगे, उसका क्या आपका मोटो है। उसके बाद मास्कट, जो कि आपके मास्कट्स के बारे में बात करेंगे कि क्या आपके शुभंकर होते हैं, शुभंकर कौन होते हैं, किस तरीके से बात करते हैं उनकी, और साथ साथ में ही क्या इंपॉर्टेंट फैक्ट्स बन सकते हैं, क्या एक्सपेक्टेड क्वेश्चंस बन सकते हैं Asian Games से रिलेटेड। आप सभी को पता है करंट में हमारा कॉमनवेल्थ गेम्स जो कि पूरे वर्ल्ड का तीसरे नंबर का सबसे बड़ा मल्टी स्पोर्ट्स इवेंट है वो चल रहा है। उसमें अभी तक आपके छह मेडल्स देखने को मिल रहे हैं। अगर कोई मेडल की अपडेट है तो वो हमें दे सकते हैं कमेंट बॉक्स में। छह मेडल आपको देखने को मिल रहे हैं, उसमें से तीन गोल्ड, दो सिल्वर और एक ब्रॉन्ज मेडल आप देख पा रहे हैं भारत की झोली में। और उसी के साथ साथ अभी सारे वेट लिफ्टिंग के हैं और कई लोग बोलते हैं सर वेट लिफ्टिंग में ही क्यों इतने ज़्यादा मेडल। देखो अभी स्टार्टिंग इवेंट ही आपका वेट लिफ्टिंग से है और बाकी जितने हैं उनमें मेडल इवेंट नहीं है। तो मेडल इवेंट ये ऐसा होता है वेट लिफ्टिंग में, जैसे दो वेट कैटेगरी है आज के दिन, अगर मान लीजिए आपकी दो वेट कैटेगरी है। ओके, सो थोड़ा सा हल्का सा कनेक्शन डिस्टर्बेंस देखने को मिल रहा था। मेन बात हम कर रहे थे अभी तक हमारे वेट लिफ्टिंग में जो इवेंट्स आते हैं वो उसमें इतने ज्यादा क्यों मतलब मेडल्स देखने को मिलते हैं, क्योंकि मेडल इवेंट जैसे दो मेडल इवेंट हैं आज के टाइम में आपके, तो दोनों के दोनों मेडल इवेंट आज ही इवेंट होगा, आज ही मेडल सेरेमनी भी हो जाएगी। लेकिन जैसा आपके टीम गेम्स में देखा जाता है तो तीन चार दिन का टूर्नामेंट चलता है, तीन तीन चार दिन आपका इवेंट चलता है और मेडल सेरेमनी तो अब तीन चार दिन बाद, क्योंकि पूरा का पूरा उनका जिस तरीके से भी है आपके एक टीम दूसरी टीम के साथ खेलेगी, बहुत सारी टीमें होती है, बहुत सारे मैचेस होते हैं, लंबा समय चलता है। जैसे कि 90 मिनट का आपका फुटबॉल का मैच चलेगा तो वो 90 मिनट का, लेकिन वेट लिफ्टिंग तो आपका तीन अटेम्प्ट लिए एक खिलाड़ी ने, दूसरे ने तीन अटेम्प्ट लिए, उसका खत्म हो गया उसी तरीके से। चलिए आगे बात करते हैं आपके मेन आज की क्लास के बारे में। तो आज की क्लास से पहले ये आपका एंड ऑफर है, इसको आप यूज कर सकते हो, कोड लगा लो वाई फाइव नाइन जीरो, जिससे कि आपका 77% डिस्काउंट और प्लस में डबल वैलिडिटी देखने को मिल रही है। और एक और चीज बता दूं आपको दोस्तों, बहुत सारे बच्चे ज्वाइन ऑलरेडी कर चुके हैं हमारा Physical Education का बैच जो है, और आज फर्स्ट क्लास थी और बच्चों को भी काफ़ी अच्छा लगा, मुझे भी काफ़ी अच्छा लगा। बहुत सारे बच्चे ऑलरेडी जुड़ चुके हैं। तो शाम को हमारी क्लास होती है चार बजे से पाँच बजे तक, डेली लाइव और रिकॉर्डेड भी मिल जाएगी, साथ में पीडीएफ भी मिल जाएंगे और हैंडआउट्स भी आपको मिलेंगे, प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर भी मिलेंगे और उसमें बहुत सारी चीज़ें अवेलेबल हैं। एक साल तक की आपको वैलिडिटी, अगर आप ये ये कोड यूज़ करेंगे Y five nine zero for ultimate discount. चलिए क्लास को स्टार्ट करते हैं। Asian Games हर क्लास में पूछे जाते हैं, हर एग्जाम में पूछे जाते हैं, तो Asian Games के लिए और ये दो कोर्सेज हमारे अवेलेबल हैं, कोड लगा सकते हैं Y five nine zero for any course और इसमें आपको बहुत हेल्प हो जाएगी जितने भी आपके एग्जाम आ रहे हैं उन सभी के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। उसी के साथ साथ दोस्तों एक मोटिवेशन कोट आपके सामने लिखा हुआ है, सोचो मत, यानी कि इंसान को कभी भी सोचना नहीं चाहिए, शुरुआत कर देनी चाहिए किसी भी काम को करने की। शुरुआत कर दो बस, किसी भी काम को करने के लिए आप एक स्टेप रख दो, बाकी के पुश जो आग पीछे से मिलता है और बाकी ऊपर वाला तो है ही साथ में। नेक्स्ट, वादा मत करो किसी से, बस आपको बस साबित करके दिखाओ, वो अपने आप ही ट्रस्ट बिल्ड हो जाएगा। दोस्तों ऐसे कहते हैं कि तू मेरे पे विश्वास नहीं करता, विश्वास जो है बहुत समय के साथ डेवलप होता है, वो धीरे धीरे जैसे ही टाइम बीतेगा वो डेवलप हो जाएगा। और बताओ मत किसी को, किसी को बताओ मत ये करना। हाँ मुझे पता है बहुत सारी बार हम एक्साइटमेंट में निकल जाती है हमारी मुंह से, एक्साइटमेंट हम हो जाते हैं, एक्साइटेड हो जाते हैं कि हाँ ये इस तरीके से, लेकिन आपको चीज़ों को बताना नहीं है, चीज़ों को एक तरीके से दिखा दो उन्हें, करके करके ही दिखा दो। तो सोचो मत, शुरुआत कर दो, वादा मत करो, साबित कर दो और बताओ मत, करके दिखाओ। ये चीज है दोस्तों जिंदगी में आगे बढ़ने के लिए। एक्साइटमेंट में हम बोल देते हैं, कभी कभार चल जाता है, लेकिन उस चीज को मन में रखो जो आपको करना है, जो आपका जुनून है वो आपको करवा के रहेगा। Thank you. Okay चलिए आज के क्लास में हम Asian Games, उसके इंपॉर्टेंट टॉपिक्स और one liner plus Hindi plus English दोनों में आपका होने वाला है। Asian Games की बात करते हैं तो Asian Games, Asian Games क्या होता है? खाली इसमें एशिया कंट्री, मतलब एशियन कंट्रीज, एशिया तो आपका कॉन्टिनेंट है, एशियन कॉन्टिनेंट है, उसकी जितनी कंट्रीज हैं, जैसे कि आपका इंडिया हो गया, इंडिया के आसपास जितना भी देख लो, इंडिया के लेफ्ट राइट कहीं पे भी देख लो, इधर पाकिस्तान देख लो, चाहे बांग्लादेश देख लो, ऊपर की तरफ इधर देख लो आप, जितनी भी आपकी एशियन कंट्रीज हैं, श्रीलंका हो गया, फिर चाइना हो गया, जापान हो गया, ये सारी एशियन कंट्रीज खेलती हैं, खाली एशियन कंट्रीज खेलती हैं। और एशियन कंट्री <clears throat> ये इसका सिंबल है, उगता सूरज, उगता सूरज सिंबल है। चार बार बोलूंगा एक चीज, ever onward, ever onward, मतलब हमेशा आगे की ओर, एवर ऑनवर्ड एक तरीके से आपका मोटो है Asian Games का, आगे बढ़ते रहो, हमेशा आगे बढ़ते रहो। क्वेश्चन आया था यूपीटीजीटी में 2020 में, इसी बार ये जो अभी लास्ट टाइम का गया है इसमें यूपीटीजीटी में एवर ऑनवर्ड ये वाला क्वेश्चन आया था दोस्तों। 125 क्वेश्चन नंबर में से एक क्वेश्चन आपका यहाँ ठीक हो जाएगा अगर ये करके जाएंगे। कितने ये आपके उगते हुए सूरज, इसमें कितने छल्ले हैं? तो 16 छल्ले इन द सेंस रेज, जो आपकी ये दिख रही है आपको रेज, ये कितने, ये भी क्वेश्चन कभी कभार एग्जाम में आ, आ जाता है। 16 आपकी रेज हैं, यानी कि 16 किरणें आपको दिखाई दे रही हैं इसमें, आपके लिए फोटो भी कराई है। और ये अभी लास्ट टाइम का इवेंट जो हुआ था 2018 में, ये जकार्ता और पेलेम्बंग ये दो शहरों में हुआ था। पहली बार Asian Games ऐसा हुआ है, एक शहर को छोड़कर दो शहरों में हुआ है, लेकिन दोनों के दोनों आपकी देख पा रहे हैं यहाँ पे, जकार्ता और पेलेम्बंग 2018 का। उससे उसके बाद में जो अभी 19वां एशियाई खेल है वो होने वाला है आपका हांगझू 2022। तो हांगझू में आपका होने वाला है चाइना में, हांगझू चाइना में आपका होने वाला है 2022 का आपका अपकमिंग। अब इसकी डेट कैसे एक्सटेंड करिए, किस तरीके से, उसके बारे में भी बात करेंगे। पहले कब होने वाला था, अब क्या कोविड की वजह से कैसे चेंज हुआ, वो बात करेंगे। उसके बाद में आपका जो दो बीसवें Asian Games हैं वो होने वाले हैं जापान में, यानी कि 2026 के आपके जो होने वाले हैं नागोया जापान, जापान के नागोया शहर में होने वाले हैं। एक और चीज बता दूं, एशियाई खेल को, Asian Games को एशियाड भी बोलते हैं, तो कहीं एशियाड आ जाए तो कंफ्यूज नहीं होना है, क्वेश्चन आ जाता है घुमा फिरा के, एशियाड भी बोलते हैं Asian Games को। तो कई क्वेश्चंस इस फोटोग्राफ से इससे बन गए हैं, इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हो। नेक्स्ट आपकी बात करते हैं, एक एक स्लाइड में कम से कम नहीं तो 5 से 7 एमसीक्यूज देखने को मिलेंगे। सभी को गुड इवनिंग। ये आपके देख सकते हैं यहाँ पे, ये आपका लोगो है। फर्स्ट टाइम आपका कहाँ हुआ था, क्वेश्चन आता है एग्जाम में। फर्स्ट Asian Games हुए थे इंडिया में, न्यू दिल्ली, न्यू दिल्ली, ये क्वेश्चन एग्जाम में देखने को मिलेगा। नई दिल्ली, यानी कि भारत ने ही शुरुआत करी है, भारत ने ही शुरुआत करी है और भारत में ही इसकी शुरुआत हुई है। तो Asian Games की शुरुआत की अगर हम बात करें तो नई दिल्ली में 1951 में पहला Asian Games कब हुआ? 1951, 1951, ये क्वेश्चन एग्जाम में आता है। वैसे भारत में दो बार आपके Asian Games हो चुके हैं, दो बार Asian Games हो चुके हैं, एक आपका 1951, एक 1882 में, 1982 सॉरी 1982, 1982 में और 1951, दो बार आपका हो चुके हैं। ये आपके फर्स्ट वाले यहाँ पर थे, फर्स्ट टाइम हुए। अब इसकी बात कर लो तो 4 मार्च से लेके 11 मार्च तक 1951 में आपके एशियाई खेल चले थे। पहली बार जब इनका फर्स्ट एडिशन था, उसमें आपके कितने लोगों ने पार्टिसिपेट किया था, तो यहाँ पर देख पा रहे हैं आप 491 लोगों ने पार्टिसिपेट किया था। और जापान ने सबसे ज्यादा मेडल जीते थे 60, और रैली टैली में सबसे नंबर वन पे था, मेडल टैली में सबसे नंबर वन पे जापान देखने को मिल रहा था आपको। उसी के साथ साथ अगर देखें तो यहाँ पे डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद आपको रिबन काटते हुए नजर आ रहे हैं उस वक्त। आइए और कुछ महत्वपूर्ण जानकारी पा लेते हैं इसके बारे में। जीडी सोंधी, जीडी सोंधी की अगर हम बात करें तो इन्हें ही आपका एक तरीके से श्रेय जाता है ओलंपिक खेलों को शुरू करने। जीडी सोंधी, गुरु दत्त सोंधी, जीडी सोंधी आता है एग्जाम में। जीडी सोंधी को फादर ऑफ Asian Games भी बोलते हैं, फादर ऑफ Asian Games. कभी कभार एग्जाम में आ जाता है, ऐसी कोई उपाधि भारत नहीं देता है कि father of this and father of this. Good evening सभी को, गुड इवनिंग सभी को, गुड इवनिंग। तो महाराजा ऑफ पटियाला एक तरीके से president of Indian Olympic Association उस टाइम के आपके, और सेक्रेटरी आपके गुरुदत्त सोंधी। तो ये यहाँ पर आपको देखने को मिल रहे हैं कि किस तरीके से फेडरेशन का गठन हुआ। ये इतनी ज़्यादा आपके लिए इम्पोर्टेंट नहीं है, लेकिन जो चीज़ इम्पोर्टेंट है वो आपकी यहाँ पर है। तो 1951 ये स्टार मार्क कर लेना, ये क्वेश्चन एग्जाम में छपेगा। 1951 में पहली बार भारत ने ऑर्गेनाइज किया और भारत को श्रेय जाता है Asian Games को ऑर्गेनाइज करने का या फिर स्टार्ट करने का। उसके बाद आपके हर जगह Asian Games देखने को आपको मिल रहे हैं। इनका स्क्रीनशॉट आप ले सकते हो, आपके लिए और लिस्ट प्रोवाइड कर दी गई है। मेडल्स किस किस के कितने कितने रहे, तो मेडल्स भी देख देख सकते हैं आप, मेडल्स का स्क्रीनशॉट भी ले सकते हैं। इनमें कुछ बताने जैसा नहीं है, इनमें कुछ समझाने जैसा नहीं है, और कईयों को स्क्रीन पे विजिबिलिटी नहीं लग रही होगी, विजिबिलिटी नहीं लग रही होगी अगर, तो अगली बार से हम थोड़ा सा इसको बदलने की कोशिश करेंगे। ये ऐसा बड़ा बड़ा आपको अच्छा लगता है। सिंबल्स की बात करते हैं दोस्तों, सिंबल्स की। तो Asian Games की अगर हम बात करें तो Asian Games में सिंबल्स और आपके, मैंने शुरू में ही बताया आपका सिंबल क्या रहता है, आपका चमकता सूरज, जिसमें आपके इस तरीके से छोटी बड़ी छोटी बड़ी छोटी बड़ी छोटी बड़ी इस तरीके से, मैंने तो सूरजमुखी का फूल बना दिया क्योंकि ड्राइंग मेरी थोड़ी ज़्यादा अच्छी है, इस तरीके से बन जाती है, ऐसी कोई बात नहीं है, अच्छी है मेरी। तो ये आपके और 16 आपकी रिंग्स रेज देखने को मिलती है, 16 रेज, इसलिए ये हाईलाइटेड है, यहाँ से इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बनेगा। और एवर ऑनवर्ड ये आपका मोटो है, ये यहां से क्वेश्चन बनेगा एक, ये मोस्ट एक्सपेक्टेड और मोस्ट आए हुए क्वेश्चन है Asian Games में से। अगर क्वेश्चन पूछेंगे तो यहीं से पूछेंगे। अगर सिलेबस में कहीं एशियाई खेल दे रखे हैं तो यहीं से आपके क्वेश्चन पूछे जाएंगे। ये चीज मैं आपको अभी क्लियर कर देता हूं कि ये क्यों, क्यों आपका लगा रखे हैं, ये चीज देख लीजिए। और ये एवर ऑनवर्ड किसने दिया था? ये आपका दिया था गुरुदत्त सोंधी ने, जीडी सोंधी ने प्रपोज किया था। ये आपका गुरुदत्त सोंधी ने मोटो जो है ये प्रपोज किया था। उसके बाद में चलते हैं और आगे की तरफ, मास्कट की तरफ चलते हैं। मास्कट्स क्या होते हैं दोस्तों? मास्कट्स किसी भी, वो कोई भी बर्ड हो सकता है, वो एनिमल हो सकता है, वो वहां का कोई सिंबल हो सकता है किसी भी तरीके का। तो मास्कट देखें अगर, तो जो 1982 में दूसरी बार सेकंड टाइम आपके भारत में हो रहे थे, भारत में सेकंड टाइम आपके Asian Games हो रहे थे 1982 में, तो ये भी नई दिल्ली में हुए थे। तो नई दिल्ली में अभी तक दो बार, इंडिया में दो बार हुए हैं और दोनों बार नई दिल्ली में हुए हैं। और इसमें आपको देख रहे हैं अप्पू, क्वेश्चन आता है एग्जाम में, अप्पू, अप्पू की बात करें तो अप्पू यहां पर आपका मास्कट देखने को मिला था 1982 में। तो ये आपके कोई भी जो एरिया है, जो आपका कोई भी कंट्री है, उसका कोई एनिमल हो सकता है, वहां का कोई कल्चरल हेरिटेज का कोई सिंबल हो सकता है या कोई फिगर हो सकता है, किसी भी तरीके का कोई बर्ड हो सकता है। तो ये आपका अप्पू देखने को मिला था आपके अठारह सौ, सॉरी उन्नीस सौ बयासी में, मैं बार बार अठारह सौ, ओके नेक्स्ट स्लाइड पे चलते हैं। List of motto in Asian Games. तो मैंने बताया यहां से शुरुआत हुई 1882 में, पहला मोटो आपका यहां से शुरुआत हो चुकी थी दोस्तों, इंडियन एलिफेंट अप्पू। ठीक है, अप्पू की स्पेलिंग पीछे ए डबल पी ओ लिख दी मैंने, A double P O U है, ए डबल पी यू है एक्चुअली में, ठीक है। उसके बाद तो लगातार झड़ी लगती रही, छियासी में, नब्बे में, चौरानवे, अट्ठानवे, दो हजार दो, दो हजार दस Asian Games, ये भी आपके चाइना में हुए थे, चाइना में हुए थे। और 2018 आपके जो अभी हुए थे रिसेंटली, जिसमें आपको बिन बिन और काका दो देखने को मिले थे। बिन बिन, देखिए बिन बिन और काका, बिन बिन बर्ड है और साथ में ही एक काका जो कि वहां पे डियर है, हिरण है, हिरण। और काका और बिन बिन आपका क्या है, पक्षी है।
उल्टा तो नहीं लगा दी मात्रा, कोई नहीं, इसको इधर घुमा लो, अब ठीक है। पक्षी है, ठीक है, तो हिरण और पक्षी ये दोनों आपको देखने को मिले थे। इंडोनेशिया में ही पहली बार ऐसा हुआ जब दो शहरों में हुए, दो शहरों में, दो शहरों में पहली बार आपका देखने को मिले थे, क्योंकि वहां पे आपका जकार्ता एक शहर है, जकार्ता बहुत ही फेमस शहर है जकार्ता, और पेलेम्बेंग, ठीक है, पेलेम्बेंग, ये दो शहरों में आपको पहली बार Asian Games दो शहरों में देखने को मिल रहे थे। उसके साथ साथ में नेक्स्ट आपका 2022 में जो अभी होने वाला है फ्यूचर इवेंट है, इसमें तीन मास्कट देखने को मिल रहे हैं। नाम जैसा चाइना का है वैसे ही इनके काम है और वैसे ही इनके मास्कट हैं। नाम सुनोगे तो हंसना मत, कोई भी मत हंसना नाम सुनोगे तो। एक का नाम है कोंग कोंग, एक का नाम है कोंग कोंग, दूसरे का नाम है लिन लिन, ठीक है, दूसरे का नाम क्या है? लिन लिन, लिन लिन, और तीसरे का नाम है चेन चेन, चेन चेन। तो आपको याद रखने का तरीका बता दूं, सी एल सी, इसको स्क्वायर कर लेना, डबल कर लेना, तो ये हो जाएगा C C L L C C, मतलब कोंग कोंग लेन लेन चेन चेन। चाइनीज भाषा सिखा दूंगा मैं आपको क्लास में आओगे तो, ठीक है। कोंग कोंग लिन लिन चेन चेन, ये तीन आपके बास्केट देखने को मिल रहे हैं। अभी जो होंगे ये तीनों आपको देखेंगे हर एग्जाम में देखने को मिलेंगे, चाहे आप यूपीटीजीटी का दे, देने जाओ, चाहे आपका राजस्थान का कोई एग्जाम देने जाओ, ये आपको देखने को मिलेंगे ही मिलेंगे। कौन कौन से? कोंग कोंग, लिन लिन और चेन चेन। तो यहाँ पर हिंदी में लिख दिए हैं मैंने, ठीक है। अब host cities of Asian Games, तो नई दिल्ली से शुरुआत हुई थी 1951 में। ये चार बार आएगा, क्योंकि चार बार इसलिए आ रहा है क्योंकि एग्जाम में भी आपको देखने को मिलेगा। उसके बाद में अगर प्रेसिडेंट, हाँ उस टाइम पे प्रेसिडेंट जो मैंने फोटो दिखाई थी शुरू में राजेंद्र प्रसाद सर की हमारे, तो ये उसके बाद में आपकी बात करें तो कौन कौन से और आपके इवेंट्स कहाँ कहाँ के इंपॉर्टेंट है फ्यूचरिस्टिक इवेंट, वो देख लो। तो दो, दो इवेंट यहाँ पे फ्यूचरिस्टिक आपको देखने को मिल रहे हैं, जो कि सबसे पहला अभी होने वाला है 2022 में। ये कहाँ होगा? चाइना में। लेकिन चाइना के कौन से शहर में होगा दोस्तों? हांगझोउ शहर में, ठीक है। तो ये होगा हांगझो, हांगझो शहर में, हांगझो शहर में होगा 2022 वाला। और 2026 वाला आपको नागोया शहर में मिलेगा, जापान के नागोया शहर में। तो 2026 वाला कहाँ मिलेगा? नागोया, जापान, JPN। जैसे IND लिखते हैं ऐसे ही JPN लिखा रहता है। तो ये ये चीज है CHI, ठीक है। तो 2022 के चाइना के हांगझो शहर में जो अभी होने वाले हैं, अभी होंगे, किस तरीके से होंगे उनके बारे में भी बात करेंगे। और नेक्स्ट आपके नागोया शहर में जापान के 2026 वाले, ये इंपॉर्टेंट है, ये क्वेश्चन एग्जाम में इस तरीके से छपेंगे। और जो मेन 2022 वाले छपेंगे वो कहाँ से छपेंगे, इसके बाद एमसीक्यूज भी करने वाले हैं, तो क्लास में बने रहो, शेयर वेयर कर दो, लाइक वाइक ठोक दो। चलिए तो ओवरव्यू जान लेते हैं। जो आपके 18वें एडिशन, ये तो आपके हो चुके हैं एक्चुअली में, उनके बारे में थोड़ा सा अगर आपको पढ़ना हो तो ये पढ़ सकते हैं, कुछ ऐसा यहाँ पर इम्पोर्टेंट नहीं है, लेकिन फिर भी एज ए हिस्ट्री आपके लिए ऐड किया गया है ताकि आप स्क्रीनशॉट लेके फर्दर नॉलेज के लिए पढ़ सको। हम एग्जाम पर्सपेक्टिव से पढ़ेंगे थोड़ा सा, तो इस तरीके से कुछ फैक्ट भी आपके सामने देखने को मिल रहे हैं कि पहला कब है, तो ये 3-4 बार आ गया है तो ये आएगा ही आएगा एग्जाम में, इसका मतलब ये है। सॉरी, 1951 न्यू दिल्ली पहला। शुरुआत किसने की? जीडी सोंधी को फादर भी बोला जाता है Asian Games का। ये क्वेश्चन आएगा एग्जाम में किस तरीके से। तो यहाँ पे फैक्ट देख सकते हैं किस तरीके से आपके क्या-क्या इंडिया ने किस तरीके से किया, तो वो फैक्ट्स कुछ लिखे हुए हैं जो कि आपके लिए इम्पोर्टेंट है। उसके साथ साथ हमारे अल्टीमेट वो भी चलने वाले हैं एमसीक्यूज, जिनके बारे में हम बात करेंगे आने वाले टाइम पे। तो पहला फैक्ट, फैक्ट तो आपको देखने को मिल रहा है जिसमें 11 कंट्रियों ने, ओनली कितनी कंट्रीज ने पार्टिसिपेट किया, 11 कंट्रीज ने आपका सिर्फ सिर्फ पार्टिसिपेट किया, 6 डिसिप्लिन थे। और 2018 की अगर हम बात करें, 2018 से जो कंपेयर करें रिसेंट वाले से, जिसमें आपके 45, 45, देखिए अगर शुरुआत ही नहीं करते तो कैसे हो पाता, पॉसिबिलिटीज हो सकती थी क्या इसकी अगर शुरुआत ही नहीं करते, इसीलिए शुरुआत करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। तो 45 आज के टाइम में अभी देखा जाए तो ये बढ़ेंगी घटेंगी नहीं, और 58 स्पोर्ट्स हो गए यहाँ पे। और in spite of an Indian being a super power in hockey then, उस टाइम पे तो बहुत ज्यादा एक तरीके से इंडिया का बोलबाला हुआ करता था। और उस टाइम पे आप देख भी सकते हैं कि ऑल 6 मेडल्स 1928 से 56 तक ओलंपिक के जितने भी गोल्ड मेडल थे, ओलंपिक की बात कर रहा हूँ, एशियन की नहीं कर रहा, ओलंपिक के जितने गोल्ड मेडल थे, हॉकी की इतनी ताकत थी इंडिया की कि लगातार 28 से लेके पूरे आपके 56 तक जितने थे पूरे गोल्ड मेडल इंडिया के पास लेके आया। 6 गोल्ड मेडल थे उस टाइम पे इतने। उसके बाद में देखा जाए तो जो 18वीं आपके हुए थे अभी, वो फर्स्ट ओकेशन हुआ कि Asian Games जो है दो सिटी के अंदर स्प्रेड हुआ, जकार्ता और पेलेम्बंग, तो ये आपका इंडोनेशिया में। उसके बाद में 1958 की अगर हम बात करें तो टोक्यो इंक्लूडेड पहली बार field hockey ever in the Asian Games. उसके बाद में 1958 में ही आपका Tokyo also credit the debut of torch relay, याद रखना। तो टॉर्च रिले कब डेब्यू किया गया? 1958 में, जो आपके जापान में यानी कि टोक्यो में हुए थे 1958 में, वहां पहली बार टॉर्च रिले जलाई गई आपके Asian Games की। Asian Games की Asian Games की टॉर्च रिले कब जलाई गई? 1958 में टोक्यो में जब आपके हुए थे तब। क्लास बढ़िया लग रही है तो कमेंट कमेंट कर दो भाई। आइए और कुछ इंटरेस्टिंग फैक्ट को जान लेते हैं जो कि Asian Games में और सीधे सीधे क्वेश्चन एग्जाम में कभी कभार बन जाते हैं। ये तो होपफुली आपको सभी को क्लियर हो रही होगी, ये तो दिख रही होगी स्लाइड। सबसे पहले तो इजराइल और ताइवान को पॉलिटिकल इशू की वजह से आपके 1962 के जो जकार्ता Asian Games हो रहे थे उसमें वीजा ही नहीं दिया गया, तो काफी इंटरेस्टिंग सा फैक्ट है। और नेक्स्ट आपका 1982 की जिसकी मैंने बात करी, तो इंडिया ने होस्ट किया सेकंड टाइम वहां पर, और पहली बार ऐसा हो रहा था कि यहाँ पर ब्रॉडकास्ट जो है वो कलर्ड टेलीविजन पे हो रहा था, कलर टेलीविजन में हो रहा था। और साथ में ही the games with the state of art technology and high tech OB vans has observed. इस टाइम पे आपका टेक्नोलॉजी का थोड़ा सा इतना भी नहीं था, लेकिन फिर भी यहाँ पर कलर्ड टेलीविजन में ब्रॉडकास्ट देखने को मिल रहा था। साथ में ही पहली बार यहाँ पर आपको क्या देखने को मिला, अप्पू यानी कि मास्कट की शुरुआत ही इंडिया ने करी।
Asian Games में जो आपके अट्ठारह उन्नीस सौ बयासी में हुए, वो आपके पहली बार ही शुरुआत करी। सर मैंने कोर्स परचेज किया बट वहां वीडियो शो नहीं हो रहा है। प्रीति चौधरी का कहना है मैंने कोर्स परचेज किया, वीडियो शो होगा वहां पे, रिकॉर्डेड वीडियो मिल जाएगा, एक से डेढ़ घंटे में ही मिल जाता है वो। बाकी मैं चेक कर लूंगा, अपने जितने टेक्निकल टीम है उनसे बात कर लूंगा किस तरीके से ये प्रॉब्लम आ रही है, आपका प्रॉब्लम या जो भी है डाउट सॉल्व हो जाएगा। नेक्स्ट है आपका सियोल Asian Games जो कि 1986 में हुए थे। India's PT Usha won 4 gold medal and 1 silver medal. तो यहाँ पे देखने को मिल रहे हैं आपको, इसीलिए नहीं बोलते हैं 5 मेडल। अब मुझे इनके 3 नाम बताओगे आप, पीटी उषा के 3 नाम बताओगे जल्दी से कमेंट में, इनके 3 नाम जो कि क्वेश्चन आते हैं एग्जाम में। पीटी उषा के 3 आपके अलग-अलग नाम जिनके नाम से पीटी उषा को जाना जाता है, वो कमेंट में आप लिखो ताकि और बच्चों को भी पता लगे कि क्या-क्या उन्हें बोला जाता है। एक एक्सप्रेस के नाम से जाना जाता है, धींग एक्सप्रेस नहीं, धींग एक्सप्रेस तो आपकी आसाम की है, ठीक है, धींग एक्सप्रेस की बात नहीं कर रहा हूँ, दूसरी एक्सप्रेस पी से नाम है। और, और एक और नाम है, वो नाम है आपका पापा की जो होती है ना, वो नहीं, दूसरी वाली, ठीक है। और एक और नाम है आपके सामने, तो तीनों नाम आपको बताने, क्वेश्चन आ जाता है एग्जाम में पीटी उषा का दूसरा नाम या तीसरा नाम किसी भी तरीके से। और 1994 की अगर हम बात करें तो Hiroshima Asian Games in Japan were the first time ever that Asiad were hosted by a city other than a national capital. ऐसा देखा गया था कि 1994 तक, यानी कि 1994 तक जो आपके Asian Games थे, Asian Games थे वो आपका sprint queen, Payali express, golden girl, उड़न परी। बिल्कुल मैंने 3 कहा, स्नेहा ने 4। यही तो एक खास स्टूडेंट की एक खासियत होती है, एक पढ़ने वाले स्टूडेंट्स की खासियत होती है। बहुत बहुत बढ़िया। संदीप का भी हमारा पहली बार कमेंट आ चुका था, संदीप सांगवान लिख रहे हैं उड़न परी। तो पीटी उषा को कई नामों से जाना जाता है, आपके एग्जाम में बहुत बार क्वेश्चन आया, राजस्थान में भी पूछा गया। पायली एक्सप्रेस क्यों बोला जाता है? क्योंकि उनके गांव का नाम है पायली एक्सप्रेस, इसीलिए। और दूसरा आपका उड़न परी इसलिए बोला जाता है, बहुत तेज दौड़ती हैं। और गोल्डन गर्ल इसलिए बोला जाता है, अब यहां पर देख रहे हो 4 गोल्ड और 1 सिल्वर, तो 5 मेडल तो यहीं ले आई है, इसीलिए इतनी इतने मेडल लेके आई। और दूसरा है स्प्रिंट क्वीन, स्प्रिंट क्वीन बोला जाता है क्योंकि वो उनका इवेंट ही स्प्रिंट है, ठीक है।
स्प्रिंटिंग इवेंट खेलती हैं वो, इसलिए। तो उन्नीस सौ चौरानवे तक ऐसा कभी नहीं हुआ था कि कोई भी जो Asian Games है वो आपके सिटी के अलावा कहीं और हो जाए, कैपिटल सिटी। जैसे इंडिया में भी अगर देखो तो न्यू दिल्ली क्या है, भारत की राजधानी है न्यू दिल्ली। उस टाइम पे न्यू दिल्ली में हुए, सेकंड टाइम में उन्नीस सौ बयासी में तब भी न्यू दिल्ली में हुए, लेकिन उन्नीस सौ चौरानवे में पहली बार हिरोशिमा जापान की राजधानी नहीं है, आपको भी पता है जापान की राजधानी क्या है, सभी को पता है, कमेंट में लिखो। कई कई गेम्स हो चुके हैं, बहुत बार सुन सुन भी लिया होगा। और Asian Games की और फैक्ट की बात करते हैं तो उन्नीस सौ अट्ठानवे में Asian Games in a Bangkok were the first time ever and an Asian Games hosted city was decided by the bidding process. Bidding process क्या होता है? बिडिंग प्रोसेस आपका हर गेम्स में चलता है, हर कहीं पे भी चलता है। जैसे कि एशिया अभी ओलंपिक है तो ओलंपिक अगर भारत में होने हैं तो भारत में ऐसे ही नहीं करवा सकता, उसके लिए बिडिंग होगी, ठीक है, उसके लिए बिडिंग सिस्टम होता है। आप भारत जाएगा, अपना पीपीटी प्रेजेंट करेगा, अपना शो करेगा, हमारे पास इतनी टेक्नोलॉजी, इतना एरिया और इतनी हमारे पास फैसिलिटीज है, इतना ग्राउंड एरिया है, इतने कोचेज हैं, इतने ज़्यादा हमारे पास ऑफिशियल्स हैं और इतनी ज़्यादा फैसिलिटीज और हम प्रोवाइड कर सकते हैं, हमारी ये सिक्योरिटी है, सब चीज़ देखता है आईओसी, इंटरनेशनल ओलंपिक कमेटी, ऐसे ही नहीं ओलंपिक गेम्स करवाने दे सकता है। तो बीडिंग प्रोसेस के थ्रू, चलो ओलंपिक गेम्स तो कराना अलग बात है, Asian Games तो कराना अलग बात है, लेकिन पहली बार शहर भी डिसाइड करा बीडिंग प्रोसेस से उन्नीस सौ अट्ठानवे में जो आपके Asian Games बैंकॉक में हुए, ध्यान रखना दोस्तों। उसके साथ साथ में एशिया, अगर साउथ कोरिया की बात करें तो South Korea has played host to the Asian Games thrice, तीन बार कर चुका है होस्ट साउथ एशिया, साउथ मतलब एशियन Asian Games की अगर हम साउथ कोरिया की बात करें, जबकि नॉर्थ कोरिया की अगर हम बात करें, exactly Tokyo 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 Tokyo, सभी का संदीप टोक्यो, बिल्कुल हाँ। कलर चेंज करो, ओके संदीप, अगली बार से हम कलर चेंज करेंगे, ये कलर रखेंगे ही नहीं किसी भी तरीके से। बाकी कलर चेंज करो कह रहे हैं भाई साहब।
अभी कलर फुलफिल होना बहुत मुश्किल सा है यार। हाँ, अभी भी नहीं दिख रहा होगा ये तो, कोई नहीं, नेक्स्ट टाइम देखते हैं इसका कलर, ठीक है। अगली स्लाइड में वैसे है नहीं है ये, बस इसी इसी स्लाइड में है थोड़ा सा, अभी कलर एडजस्टमेंट कर लो। तो Asian Games की अगर हम बात करें तो आपका हाँ सियोल में, उसी तरीके से साउथ कोरिया में और नॉर्थ कोरिया में एक बार भी नहीं हुआ अभी तक। नॉर्थ कोरिया जिसमें एक बार भी नहीं हो रहा अभी तक, ठीक है, तो उसके बारे में बात करेंगे। भूषण 2002 में और इंचियोन में 2014 में। इंचियोन में मेरा एक दोस्त है, उसका ब्रॉन्ज मेडल आया था जूडो में ही, ब्रॉन्ज मेडल आया था जूडो में ही, तो वो पैरा Asian Games में गया था। उसके साथ साथ अगर जापान की बात करें तो जापान ने 2026 में होस्ट करेगा, साथ में ही 1958 में इन्होंने होस्ट करा था और 1994 में होस्ट करा था। और चाइना ने दो बार होस्ट कर चुका, चाइना दो बार होस्ट कर चुका है और दो दो बार चाइना, इंडिया और इंडोनेशिया तीनों तीनों कंट्री ऐसी हैं जिनने दो दो बार होस्ट किया है। उसके साथ साथ में अगर हम बात करें, चलिए अब यहाँ तो स्क्रीन विजिबल होगी, ये तो ये तो दिख रही होगी, ठीक है sir. Clear not PPT sir, okay, colour change करेंगे अगली बार से। ये ठीक है कि नहीं है? चलो फैक्ट अबाउट और देख लो थोड़ा सा। बैंकॉक थाईलैंड की अगर हम बात करें तो Bangkok hosted event four times, four times, जिसमें और अगर हम बात करें आपके भूटान एंड आपका मालदीव्स, इन्होंने yet to win a single medal at Asian Games, अभी तक यहाँ पे मेडल नहीं जीते इन्होंने। उसके बाद में अगर इसकी बात करें 2018 की, तो ये आपके हो चुके हैं। हम्म, और इम्पोर्टेंट चीज आपको देखने को कहाँ मिलेगी, तो Bangkok is the only city to have hosted Asian Games on four occasions. तो 1966, 1970, 1978 और 1998। पीपीटी का बहुत खास ध्यान रखना पड़ेगा यहाँ, मैं ये चीज देख पा रहा हूँ ऐसा।
ये क्वेश्चन आपको स्क्रीन पे दिख रहा है, अब तो ठीक है, क्लियर है, विजिबल है ये तो। <clears throat> ये क्वेश्चन आपको स्क्रीन पे दिख रहा है। क्वेश्चंस की झड़ी बताइए, where were the first Asian Games held? Question आया हुआ है आपका यूपीटीजीटी में, तो चाइना में आपका अभी होने वाला है 2022 में हांगझू शहर में। कहाँ? हांगझू, हांगझू शहर में। सिंगापुर नहीं है, जापान इसमें होने वाला है आपका नागोया शहर में, नागोया शहर में अभी होने वाला है 2026 में। तो इंडिया की बात करें तो New Delhi is the right answer. New Delhi में पहली बार आपका Asian Games देख रहे, देखने को मिले थे। आगे बात करते हैं इंपॉर्टेंट Asian Games की। चलिए बताइए, अब की बार जो इवेंट हो रहे हैं, अब की बार जो इवेंट हो रहे हैं इस वक्त के, तो इसका क्या आपका 2022 वाले का क्या आपका मोटो है? मोटो बताओ 2022 का इनमें से, ए बी सी या डी। अभी सर आपका एड्रेस, हाबी मुंडा आप मेरा एड्रेस जान के क्या करोगे? गुड़गांव, गुड़गांव हरियाणा। इसका बताओ आंसर। सी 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 लिख रहे हैं क्या? स्क्रीन विजिबल है तो सभी को? मेरी वॉइस आ रही है सभी तक? तो अब हम एमसीक्यू स्टार्ट कर चुके हैं, तो जल्दी से जल्दी आप अपने साथियों को भी जोड़ लें और उसके बाद में अभी 2022 के जो भी इम्पोर्टेंट क्वेश्चंस बनेंगे उनको भी डिस्कस करेंगे। तो जितने भी हमारे साथी हैं जुड़े रहो भाई और साथ में जोड़ लो।
नहीं पता? चलिए अगर नहीं पता तो मैं आगे बताता हूं आपको फिर किस तरीके से। ये तो अठारहवें की बात कर रहा है, एटीन्थ जो हो चुका है एनर्जी ऑफ एशिया आप सभी को पता है, ठीक है, एनर्जी ऑफ एशिया। आपको कमेंट बॉक्स में बताना कॉमनवेल्थ जो अभी चल रहे हैं उसका मोटो क्या है, उसका मोटो बताना है। दो हज़ार बाईस वाले जो कॉमनवेल्थ गेम्स चल रहे हैं उसका मोटो बताना है आपको। नेक्स्ट आपका दो दो हज़ार अठारह में जो अभी अभी आपके हो चुके हैं उसमें आपको बताना है क्या आपका मास्कट था, यानी कि शुभंकर बताना है। आनंद, अभी यूजीसी नेट की क्लास का क्या प्लान है वो अभी हम कुछ नहीं बता सकते, फिलहाल ये दो दो तीन एग्जाम है वो बताएंगे। बिल्कुल बिल्कुल आप सही आंसर दे रहे हैं, बिन बिन और काका। बिन बिन की अगर हम बात करें एक बर्ड, और काका की अगर हम बात करें तो वो काका एक तरीके से आपका डियर देखने को मिल रहा है। उसी तरीके से नेक्स्ट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर आ गया है जो कि इस तरीके से है, Which country will organize 19th Asian Games? आपको बताना है क्या जापान है, क्या इंडिया है, क्या कतर है। उसी के साथ साथ मैं बता दूं आप सभी को, इंडिया दो बार ऑर्गेनाइज कर चुका है। पहली बार शुरुआत ही इंडिया ने करी उन्नीस सौ इक्यावन में Asian Games की, और दूसरी बार आपको उन्नीस सौ बयासी में देखने को मिली। और उन्नीस सौ बयासी में ही पहला आपका मास्कट अप्पू, अप्पू पहली बार। उसके साथ साथ में उन्नीस सौ इक्यावन जिसकी शुरुआत करी जीडी सोंधी को फादर बोला जाता है Asian Games का, भारत ने शुरुआत करी। दूसरे आपको देखने को मिले ये दोनों के दोनों न्यू दिल्ली में हुए, न्यू दिल्ली में। चलिए बिल्कुल ओके एग्जैक्टली चाइना में आपके 2022 वाले, यानी कि 2022, अभी नंबर भी पूछ सकता, 19वें और 2022 याद रखना, 19वें 2022। उसी के साथ साथ में याद रखने का तरीका है, 18वें 18 में हुए थे, 18 को 18 से मैच कर लेना, 18वें 18 में हुए थे तो 19वें तो 4 साल बाद होते हैं ना, तो 22 में होंगे, 19वें 22 में होंगे, फिर 4 साल बाद, तो 18 को 18 से याद रखना, Asian Games याद रखने हैं तो 18 को 18 से। Asian Games कब हुए थे? 18वें में 18, 18वें में 18, इससे ऊपर मिलाते जाना, क्वेश्चन ठीक होता जाएगा। और जापान में आपके होने वाले हैं, वो होने वाले 20वें, 20वें आपके होने वाले जापान में, जापान के नागोया शहर में, नागोया शहर में आपको देखने को मिलेंगे। ये क्वेश्चन इसलिए बता रहा हूँ बार बार क्योंकि यही आने वाला है एग्जाम में भी। चलिए, तो ये क्वेश्चन आपको देखने को मिल रहा है, 19वां यहाँ पर आपका जापान में नहीं होके चाइना में हो रहा है और 20वां आपका जापान में देखने को मिलेगा। Which of the following statement is correct about Asian Games? क्या ये सही है क्या? These Asian Games are organized at the interval of 3 years. नहीं, 3 साल नहीं, 4 साल के अंतराल में बोला जा, 4 साल के अंतराल में होता है। और Asian Games को क्या और बोलते हैं दोस्तों? एशियाड भी बोलते हैं, एशियाड भी बोलते हैं। अगर एशियाड आ जाए, एशियाड भी बोलते हैं आपका Asian Games को। 3 नहीं 4 साल के अंतराल में किया जाता है आपका। उसके बाद में player from 50 countries are participating in 18th Asian Games, या फिर Asian Games are organised by Asian Olympic Council, Asian Olympic Council in the supervision of International Olympic Council. China has organised this game 4 times. तो ये गलत है, चाइना ने 4 टाइम नहीं ऑर्गेनाइज किया। इसका राइट आंसर जो है वो सी है। यस एग्जैक्टली, इसका राइट आंसर जो सी है, बिल्कुल बहुत शानदार जवाब दे रहे हैं हमारे आनंद भाई, सी है। क्योंकि जो चाइना है, Asian Games की अगर हम बात करें तो एशियन काउंसिल या एशियन ओलंपिक काउंसिल AOC, इसकी फुल फॉर्म भी पूछी जाती है, एशियन ओलंपिक काउंसिल, ये आपका ऑर्गेनाइज कराती है, सुपीरियर बॉडी है। पहले आपकी दूसरी कर, करवाती थी ऑर्गेनाइज, और ये किसके सुपरविजन में करवाती है? इसके सुपरविजन में करवाती है IOC, international Olympic committee, जिसकी शुरुआत हुई थी उन 1894 में। पहले प्रेसिडेंट IOC के डेमेटियस विकेलस, डेमेटियस विकेलस। क्वेश्चन आ रखा है राजस्थान में और हरियाणा के एच टेट में भी आ रखा है कि पहले प्रेसिडेंट बताओ IOC के कौन थे। और ये 3 क्वेश्चन यहाँ से बन जाते हैं आपके इस तरीके से। चलिए आगे क्वेश्चन आ रहा है आपकी स्क्रीन पर, ये रहा।
Which city has organized the Asian Games most, सबसे ज्यादा बार कौन सी सिटी में हुआ है? क्या बैंकॉक में, क्या बीजिंग में, क्या चाइना में, क्या आपका टोक्यो में? कहाँ पर आपका सबसे ज्यादा बार ऑर्गेनाइज हुआ है ये आपको बताना है। उसी के साथ मैं देखता हूँ कि जितने हमारे एमसीक्यूज हम करते हैं तब तो बच्चे बहुत जुड़े रहते हैं, लेकिन थ्योरी के समय उनको पता नहीं क्या आपत्ति है, वो आते नहीं हैं। अब ये बात कहाँ तक ठीक है, क्योंकि थ्योरी तो बहुत इंपॉर्टेंट है और हमें एशियन, हमें ये एमसीक्यूज कराने में कोई दिक्कत नहीं है। हम कहेंगे आप तो एमसीक्यूज की सीरीज ही लाके पटक देंगे आपके सामने, एमसीक्यूज की सीरीज ही लाके पटक देंगे, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। A A A A A exactly A, Bangkok hosted the maximum time. अभी मैंने फैक्ट में भी आपको बताई थी ये बात। तो थाईलैंड की अगर हम बात करें, थाईलैंड की जो सिटी है बैंकॉक, इसमें आपके चार बार आपके हो चुके हैं। इसको हमने फैक्ट में भी काउंट किया था और ये क्वेश्चन एग्जाम में आ चुका है। जहां हार्ड के क्वेश्चन आते हैं वो आ जाते हैं। तो छियासठ, उन्नीस सौ छियासठ, सत्तर, अठहत्तर और अट्ठानवे में। अब एक और चीज कि which of the following country never hosted Asian Games. मैंने इसको, अगर जिसने क्लास देखी है तो मैंने इसको बताया भी था आपको, नेवर होस्टेड Asian Games. बताइए क्या ईरान, क्या नॉर्थ कोरिया, क्या कतर, क्या क्या फिलीपींस, कौन सी ऐसी कंट्री है जिसने आपका अभी तक कोई भी, और इतना क्रूर शासक है वहां का कि आपने तुरंत आंसर भी दे दिया, North Korea. Kim Jong, Kim Jong ही तो नाम है ना, Kim Jong, king Kim Jong इतने खतरनाक और क्या ही बताएं। Next is important Asian Games की अगर हम बात करें तो आपको देखने को मिल रही है एब्रीवेशन एशियाड भी बोलते हैं इसको, इसका दूसरा नाम एशियाड भी है। स्क्रीन विजिबल है, चलिए स्क्रीन विजिबल है तो बहुत बढ़िया है, ये तो ठीक है ना कलर तो। अब देखो कुछ फैक्ट है, इसमें से कम से कम पांच से दस क्वेश्चन बनेंगे, कम से कम पांच से दस क्वेश्चन बनेंगे। ये आपका लोगो देख सकते हैं, इसके ऊपर एवर ऑनवर्ड लिखा है, इसको भूलना मत क्योंकि ये क्वेश्चन आ चुका है एग्जाम में, आपका यूपी टीजीटी में आ चुका है और बहुत बार आपका टीजीटी में अलग अलग एग्जाम में पूछा गया, अलग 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 जगह पूछा जाता है ये। तो एवर ऑनवर्ड एक तरीके से इसका मोटो है और जो बीच में आपका सिंबल देख रहे हैं ये उगता सूरज, इसका सिंबल क्या है? उगता सूरज, उगता सूरज।
अब एक और चीज बता दूं, इसमें फैक्ट देख लो। Asian Games was regulated, were regulated by Asian Games Federation. Asian Games Federation जिसको AGF बोलते थे, पहली बार ये न्यू दिल्ली में जब हुआ था तब इसने ऑर्गेनाइज करा था और 78 तक ये ही ऑर्गेनाइज करता था। 1978 तक आपका जो Asian Games ऑर्गेनाइज करवाता था वो Asian Games फेडरेशन करवाता था। लेकिन उसके बाद क्या हुआ, टाइम बदला और 1982 से 1982 से टाइम चेंज हो गया और ओलंपिक काउंसिल ऑफ एशिया, जो अभी मैंने पीछे बताया भी था, जिसका क्वेश्चन आ रखा है एग्जाम में, तो ओलंपिक काउंसिल ऑफ एशिया ये ऑर्गेनाइज कराता है इस वक्त किसके सुपरविजन में, इंटरनेशनल ओलंपिक कमेटी के सुपरविजन में, क्योंकि वो जो आपकी Asian Games फेडरेशन है वो टूट गई थी, तो इसीलिए आपका कमान संभाली वो, वो आपकी ओलंपिक काउंसिल ऑफ एशिया। तो Asian Games को ऑर्गेनाइज कराने के लिए क्वेश्चन आ सकता है एग्जाम में कि कौन कराता है, कंफ्यूज करने के लिए आपको Asian Games फेडरेशन डालेंगे और कोई भी स्टूडेंट सबसे पहले भिड़ते ही इसको लगाएगा, लेकिन ऐसा नहीं करना है आपको। उसके बाद में अगर हम बात करें तो Asian Games का मोटो क्या है, एवर ऑनवर्ड। ये क्वेश्चन आ चुका है एग्जाम में, क्यों बता रहा हूँ बार बार, क्योंकि यहीं से क्वेश्चन आएगा, उनके पास और कोई क्वेश्चन ही नहीं है पूछने के लिए Asian Games से। Asian Games से पूछेंगे यही पूछेंगे। अगर कोई भी बैच आपको लेना है, पेड बैच के जो भी पूछ रहे हैं भाई, पेड बैच जो भी लेना है वो आप इस कोड को लगा के लोगे ना तो आपको 78% और डबल वैलिडिटी देखने को मिलेगी। चलो अब एक और चीज देखो, हांगझू की बात करें तो हांगझू में अभी आपका होने वाला है, 1990 में आपका बीजिंग में हुआ था, साथ में ही चाइना में अब दूसरी बार होने जा रहा है हांगझू शहर में, इसके बाद होगा जापान के नागोया शहर में। तो ये दो आपको देखने को मिल रहे हैं। और क्या क्या इंपॉर्टेंट बन सकते हैं क्वेश्चन, मोस्ट एक्सपेक्टेड क्वेश्चन क्या बन सकते हैं Asian Games में, क्या क्या पूछ सकता है एग्जामिनर। तो एग्जामिनर ये पूछ सकता है सबसे पहली चीज तो, तो the games was originally scheduled to take place from 10 to, यहां से आपके 10 से लेके 25 सितंबर 2022 तक आपके होने वाले थे, पर क्या हुआ, but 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 due to pandemic, pandemic आपका जो 19 जुलाई है न्यू डेट अनाउंस कर दी, 23 सितंबर से आपके 8 अक्टूबर तक अब ये होंगे। तो अब ये आपके चेंज कर दी है, 23 सितंबर से 8 अक्टूबर ये डेट कर दी है। 2-4 दिन आगे पीछे करने से क्या ही होता है, 2023 है लेकिन ये।
ये भी याद रखना 2023 में। तो ये चीज कंफर्म है आपको कि 2023 में होने वाले, जो 2022 में होने वाले थे। तो अब जो स्लोगन है आपका, स्लोगन 2022 का है वो हार्ट टू हार्ट और हार्ट टू हार्ट और फ्यूचर, ये आपका स्लोगन देखने को मिल रहा है। जो आपका 2022 जो मैं बोल रहा हूँ वो 23 में होने वाला है, वो हार्ट टू हार्ट और फ्यूचर, ये अनाउंस किया गया था पंद्रह तारीख, पंद्रह दिसंबर 2015 को, 2019 को सॉरी, ठीक है। उसके बाद में एक और चीज बात बता दूं <clears throat> जो इंपॉर्टेंट बनेगी क्वेश्चन, वो आपका आपको याद रखना है C C L L C C, यानी कि आपका कोंग कोंग, लेन लेन और चेन चेन आपके मास्कट होने वाले हैं जो 2022 के होने वाले हैं। तो इनको 2020 में रिवील कर दिया था मेमोरीज ऑफ जिंगेन, ठीक है, जिंगेन बोला गया इनको, मेमोरीज ऑफ जिंगेन। उसके साथ साथ में ये इंपॉर्टेंट, और ये आपके नाइनटीन्थ आपके हांगझू शहर में होने वाले हैं, ये आपके आपको देखने को मिल रहे हैं मास्कट, जो कि आपके नाम है जिनके <clears throat> एक, दो और ये तीन, मतलब कि कोंग कोंग, लेन लेन और चेन चेन। तो कोंग कोंग, लेन लेन और चेन चेन आपको तीनों देखने को मिल रहे हैं। उसके साथ साथ में ये एक इम्पोर्टेंट स्क्रीनशॉट के लिए आपके लिए है, तो इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। <clears throat> ये आपका क्या है, पहली बार भारत में हुआ 1951 में, उसके बाद झड़ी लग रही है, ठीक है, और 1922 में आपके हांगझू। और, और क्या क्वेश्चन आ सकते हैं वो ये देख लीजिए। आपको हांगझू चाइना तो पता ही है, लेकिन नागोया जापान ये भी पता है, लेकिन क्या पता है कि 2030 के कहाँ होने वाले हैं? तो 2030 के होने वाले हैं कतर में, कतर में होने वाले हैं 2030 के। और 2032 के दोस्तों, 2032 कह रहा हूँ, 34 के, 2034 के जो आपके गेम्स होने वाले हैं वो होने वाले सऊदी अरेबिया में, सऊदी अरेबिया। ये दोनों के दोनों आपके लिए इंपॉर्टेंट बन सकते हैं, क्वेश्चन आ सकते हैं एग्जाम में। तो सऊदी अरेबिया में और कतर में, लेकिन कौन से शहर में होंगे ये क्वेश्चन आएगा। तो जो आपके 2030 के हैं वो होने वाले हैं दोहा में, दोहा, और साथ में ही आपके रियाद में होने वाले हैं जो 2034 के हैं। तो रियाद में जो होंगे वो आपके 22वें होंगे, बाईस में होंगे, बाईस, ट्वेंटी टू नंबर के बाईसवें होंगे। और जो दो हज़ार <clears throat> आपके तीस में देख रहे हैं वो आपके इक्कीसवें होंगे, इक्कीसवें। तो ये दो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपको देखने को मिल रहे हैं कि किस तरीके से आपको देखने को मिल रहे हैं। बाकी आपके दो 2022 में होने वाले थे, उसकी डेट पूछ सकते हैं कि वो 23 में हो रहे हैं अब, क्योंकि 23 से 23 याद रखना, 23 सितंबर से 2023, 23 सितंबर 2023 ये याद रखना आपको, 23 सितंबर 2023 और 8 अक्टूबर को खत्म होंगे ये 2023, एक साल बढ़ा दिया सीधा का सीधा। ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है फिलहाल। तो दोहा में आपके 2030, दोहा में 2030 और 2034 में रियाद में ये आपके होने वाले हैं। ये तीनों इवेंट याद रख लेना, इन तीनों में से क्वेश्चन किसी में से भी आ सकता है, तीनों आपके सामने है अभी फिलहाल, एग्जाम में भी आपके सामने होंगे लेकिन आप गलत लगा दोगे, तो ये तीन क्वेश्चन आपके बनते हैं। उसी के साथ साथ अगर आपको कोई अगर कोर्स लेना है तो ऑल कोर्सेज पे जाओ, यहाँ पे टीचिंग में दिख जाएगा आपको। ये टीचिंग में अगर कोई भी कोर्स लेना है तो टीचिंग में आप कोई भी कोर्स ले सकते हो, लेकिन इन कोर्स को एक साथ लेना है तो यहाँ महापैक पे क्लिक कर देना, टीचिंग महापैक। टीचिंग महापैक में जैसे ही क्लिक करोगे तो यहाँ पे आपको वैसे भी कोई अगर इंडिविजुअल कोर्स लेना है तो ऐसे ले सकते हैं, जैसे ये मेरा कोर्स है ये ले सकते हैं, ये वाला कोर्स है ये ले सकते हैं। बाकी कोई भी कोर्स आपको बड़े-बड़े प्रोफेसर्स यहाँ पे देखने को मिल जाएंगे जिनकी वैलिडिटी 6 मंथ के है, लेकिन अभी डबल वैलिडिटी चल रही है। तो आप क्या कर सकते हैं, आप व्यू ऑफर पे क्लिक करेंगे और यहाँ पे कोड लगाएंगे Y five nine zero, Y five nine zero जैसे ही कोड लगाएंगे तो आपको ये डिस्काउंट होके 2000 का हो जाएगा अगर इंडिविजुअल लेंगे, और अगर ऐप से खरीदेंगे तो और सस्ता हो जाएगा। और अगर महापैक लेंगे तो आपको जो महापैक 15,000 का लगभग पड़ रहा था वो आपका 3,000 समथिंग का पड़ जाएगा, जो कि डबल वैलिडिटी के साथ है, एक साल की जगह 2 साल की वैलिडिटी। और साथ में ही जो भी हमारे कोर्सेज आएंगे टीचिंग पे, टीचिंग पे जितने भी कोर्स आएंगे वो सब आप एक तरीके से देख सकते हो, सबके लिए आप एक्सेसिबल हो सकते हो अगर ये कोड लगाओगे Y five nine zero, ठीक है, इस कोड को लगाओगे तो सभी के लिए आप एक्सेस कर सकते हो। उसके साथ साथ में ही 78% का डिस्काउंट भी मिलेगा आपको ये कोड लगाओगे वाई फाइव नाइन जीरो से। तो ये चीज़ थी इंपॉर्टेंट जो आपको बतानी थी। फिलहाल ये दो बैचेस हैं <clears throat> जिनको मैं पर्सनली पढ़ा रहा हूँ, जिनमें आप एनरोल हो सकते हैं। बाकी कैसा लगा आपको सेशन वो भी आग लगा के बता दो भाई। होपफुली आपके जितने भी क्वेश्चंस थे Asian Games में वो यहाँ से कवर हो जाएंगे, यहाँ से बाहर कोई नहीं आएगा। बहुत मेहनत लगती है लेक्चर बनाने में भी और आपको बताने में भी सारी चीज़ें। तो लाइक करके मनोबल बढ़ाओ सारी चीज़ें, और जिसको पेड बैच लेना है पेड बैच ले लो फटाफट से, ये कोड लगा लेना Y five nine zero for maximum discount, otherwise discount नहीं मिलेगा तो फिर नुकसान आपका ही है। तो मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में, until we meet stay fit and stay healthy. सभी अपना ध्यान रखो, तैयारी करते रहो, आगे बढ़ते रहो, और हम ऐसे ही मिलते रहेंगे डेली 8 बजे शाम को सेम teachers adda पे। Thank you so much for joining us.